Is Video में हम Class 9th Sanskrit की प्रश्न बैंक 2022 की इकाई 3 से इकाई 5 तक के क्वेश्चंस को समझेंगे। तो देखते हैं आपकी इकाई 3 में क्या है। शब्द रूपाणि उपसर्गः संज्ञा पदस्य युग्म मेलनम कुरुत। यहाँ पर आपको मैचिंग करना है। तो देखिए यहाँ पर शब्द रूप मिलेंगे, उपसर्ग और संज्ञा पद मिलेंगे। तो शब्द रूप तो आपको पहले से याद होना चाहिए, तभी आप मैचिंग कर पाएंगे। लेकिन अभी के लिए आपको जो भी इस वाले क्वेश्चन में आंसर दिए गए हैं प्रश्न बैंक में, आप उतने कंप्लीट कर लीजिए। लेकिन अगली क्लास यानी 10th class के लिए आप पहले से शब्द रूप कंप्लीट कर लीजिएगा। तो इसमें मैचिंग में देखिए आपको यहाँ पर सबसे पहले दिया है रामस्य। तो रामस्य क्या है? षष्ठी विभक्ति एक वचन है। जब भी आपको लास्ट में स्या मिले, ठीक है, रामस्य में लास्ट में स्या है, जब भी स्या मिले तो वहां पर षष्ठी विभक्ति एक वचन होता है। इसी तरह से फलानाम, फलानाम में क्या है? षष्ठी विभक्ति बहुवचन है। क्या है? षष्ठी विभक्ति बहुवचन। लतायहि, इसमें चतुर्थी विभक्ति एक वचन है, ठीक है, चतुर्थी विभक्ति एक वचन है। फिर अगला कवहु, इसमें सप्तमी विभक्ति और एक वचन है। भानुना, इसमें तृतीया विभक्ति और एक वचन है। सुपुत्र में अब यहाँ पर देखिए उपसर्ग दिए गए हैं, तो सु उपसर्ग हो जाएगा। इसी तरह से अनुगच्छन, अनुगच्छन में अनु उपसर्ग हो जाएगा। फिर अगला है नदी, यहाँ पर आपसे विभक्ति पूछी है और बहुवचन, तो नदी ही में द्वितीय विभक्ति है और बहुवचन है। फिर इसी तरह से उपकरोति, उपकरोति में उप उपसर्ग हो जाएगा। प्रत्यागच्छति, इसमें प्रति उपसर्ग है। शत्रुवदादेशा, इसमें आदेशः, ये आपका प्रत्यय हो जाएगा। फिर इसी तरह से आपको अलो अन्यात को मैचिंग करना है उपधा से। सुप्ति दंटम पदम यहाँ पर मैचिंग करेंगे। बाक ईसा ये संहिता हो जाएगा और या वा रा ला ये संप्रसारणम से जुड़ेगा। फिर अगली इकाई में है धातु रूप या संधि एक वाक्य उत्तरम। यहाँ पर धातु रूप या फिर संधि को एक वाक्य में लिखना है। तो देखिए पठ धातु लट रकार उत्तम पुरुषस्य एक वचनस्य कयम किम अस्ति। यहाँ पर पठ धातु का लट लकार उत्तम पुरुष का एक वचन रूप लिखना है, तो वो होता है पठिष्यामि। फिर अगला है बद धातु लोट लकारस्य मध्यम पुरुषस्य बहुवचनस्य रूपम किमस्ति। यहाँ पर वद धातु का लोट लकार का मध्यम पुरुष का बहुवचन रूप लिखना है, वो होता है बदत। फिर गम धातु लंग लकार का प्रथम पुरुष का एक वचन लिखना है, वो होता है गच्छेत। फिर हस धातु लट लकारस्य यानी लट लकार का उत्तम पुरुष का द्विवचन रूप लिखना है, वो होता है हसावह। फिर अगला है अस धातु विधि लंग लकारस्य यानी विधि लंग लकार का मध्यम पुरुष का एक वचन का रूप लिखना है तो वो होगा आपका भवेह। फिर अगला है रामः धावति इत्यस्मिन् वाक्ये कः धातु अस्ति, यानी राम दौड़ता है, इस वाक्य में कौन सी धातु है, तो यहाँ पर धावती से आप देखिए धाव धातु है यहाँ पर। फिर अगला है गच्छति क्रियापदे कः धातु अस्ति, गच्छति में कौन सी धातु है, तो यहाँ पर गम धातु है। अहम अपि आपणम गच्छामि वाक्ये अव्यय किम अस्ति, तो देखिए इसमें अव्यय बताना है, तो इसमें अहम अपि में अपि अव्यय हो जाएगा। फिर अगला है विद्या माता इव आसीत, इस वाक्य में अव्यय क्या है, तो इस वाक्य में इव है अव्यय। बालकः आधुना पठति, इस वाक्य में अव्यय क्या है, आधुना। धनम बिना जीवनम प्रथा भवति, इस वाक्य में अव्यय क्या है, इस वाक्य में बिना अव्यय है। फिर अगला है अथ रामायण कथा आरभ्यते, इसमें अव्यय क्या है, इसमें अव्यय अथ है। फिर दो अव्यय पदम लिखत, यहाँ पर दो अव्यय पद कोई भी लिखना है तो देखिए इतने सारे आपने अव्यय पढ़े, उनमें से आप कोई भी नाम लिख सकते हैं, जैसे कि आधुना, इव, अपि, ये भी लिख सकते हैं। फिर अगला है कोलाहलम मा कुरु, इस वाक्य में अव्यय क्या है, तो इस वाक्य में मा अव्यय है। फिर गजः सनः सनः चलति, इस वाक्य में अव्यय क्या है, यहाँ पर सनः सनः अव्यय हो जाएगा। फिर इकाई नंबर पांच देखते हैं, इसमें आपको आम ना लिखना है, आम मतलब शुद्ध वाक्य, और अगर कोई गलत है अशुद्ध है तो उसके सामने ना लिखना है। तो यहाँ पर नास्ति इत्यस्मिन् पदे व्यंजन संधि अस्ति, यहाँ पर कहा गया है कि नास्ति में व्यंजन संधि है, तो ये गलत है। नास्ति का जो संधि विच्छेद होता है वो ना प्लस अस्ति होता है, यानी वहां पर दीर्घ स्वर संधि होगी, और यहाँ कहा गया है कि व्यंजन संधि है इसलिए ये गलत हो जाएगा, तो यहाँ पर आंसर होगा ना। फिर अगला है दीर्घ संधि उदाहरण मनोहरा अस्ति, दीर्घ संधि का उदाहरण मनोहर है, तो ये भी गलत है, ये गुण संधि का उदाहरण है। सुरेशः यण संधि उदाहरणम अस्ति, सुरेश यण संधि का उदाहरण है, तो ये भी गलत है, ये गुण संधि का उदाहरण है। सदैव वृद्धि संधि उदाहरणम वर्तते, सदैव वृद्धि संधि का उदाहरण है, तो जी हाँ सदैव में दो मात्राएं लगी हुई हैं तो वृद्धि संधि की पहचान होती है, अगर दो मात्राएं लगी हुई हैं तो वो वृद्धि संधि होती है, तो इसलिए ये आम होगा। फिर अगला है तत् प्लस लीनः तोल्लीनः अस्ति, ये यहाँ पर गलत है। तत् प्लस लीनः मतलब होता है तल्लीनः, यहाँ पर गलत लिखा हुआ है इसलिए ये ना हो जाएगा। फिर अगला है महा प्लस औषधि महौषधि अस्ति, तो हाँ महा प्लस औषधि महौषधि होता है इसलिए ये आम हो जाएगा। फिर अगला है मनः प्लस हरा विसर्ग संधि है। इसमें देखिए जब भी पहले वाले पद में जब आप संधि विच्छेद करें और वहां पर विसर्ग मिल जाए आपको तो वहां पर विसर्ग संधि होती है, तो ये आम हो जाएगा। फिर अगला है अन्य पद प्रधान बहुव्रीहि समास अस्ति। बहुव्रीहि समास में दो पद मिलकर किसी अन्य पद का बोध कराते हैं और उसमें तृतीय पद यानी अन्य पद प्रधान होता है, इसलिए बहुव्रीहि समास में अन्य पद है तो आम हो जाएगा। फिर अगला है राज्ञः पुरुषः, इसमें द्विगु समास है तो ये गलत है, इसमें आपका तत्पुरुष समास है। फिर अगला है शक्तिम अनतिक्रम में अव्ययीभाव समास है, हाँ इसमें अव्ययीभाव है तो ये आम होगा। फिर अगला है पीतम अंबरम यस्य सः पीतोम्बरः अस्ति, तो ये गलत है, इसका सही आंसर होता है पीताम्बरः, यहाँ पर लिखा है पीतोम्बरः इसलिए ये ना हो जाएगा। फिर अगला है पाणि चा पादौ चा एसाम समाहारः पाणिपादम अस्ति, तो ये भी आपका सही है। समासः षड् भवन्ति यानी समास छह होते हैं तो ये आपका सही है। घनश्याम इति पदे कर्मधाराय समास वर्तते, घनश्याम में कर्मधाराय समास है तो हाँ आम हो जाएगा। फिर समुद्रम पदे अव्ययीभाव समास वर्तते, समुद्रम पद इसमें अव्ययीभाव समास है तो हाँ इसमें भी आम हो जाएगा। तो ये इकाई 3 से 5 तक के क्वेश्चंस थे। I hope कि आपको समझ में आ गए होंगे। अगर आपको समझ में आ गए हैं तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और अपने फ्रेंड्स को भी ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए। नेक्स्ट वीडियो में हम इसके आगे की अन्य इकाइयों को भी समझेंगे। और अगर आप मुझसे टेंथ क्लास की मैथ पढ़ना चाहते हैं तो आप इस चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पर ज़रूर क्लिक कर दीजिए ताकि आपको आगे आने वाले वीडियोस की नोटिफिकेशन मिल सके। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching this video.